नमस्कार मैं तेजिस्विनी साउजी किचन में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे मैदे की परफी तो मैदे की परफी बनाने के लिए यहाँ पे मैने कड़ाई में लिया है आदा कप देशी घी अब हम इसमें डालेंगे एक कप मैदा मैदा मैने यहाँ पे छान के लिया अब हम इस मैदे को घी में पकाएंगे गैंस की फ्लेम जो है हमें धीमी ही रखनी है और इसे लगातार चलाना है मैंने यहाँ पे वीडियो थोड़ा फास्ट फॉवर्ड किया है मुझे मैदा पकाने में 20 मिनिट लगे है आप देख सकते हो इस मैदे का रंग चेंज हो गया है और इसे घी चूटना शुरू हो गया है हमें इस मैदे को खी चूटने तक मतलग कि इसका बाटर पतला होने तक पकाना है इसे पकाते समय हमें ग्यास की फ्लेम जो है धीमी ही रखनी है ताकि हमारे बर्फी का रंग चेंज ना हो जाए अगर आप ग्यास बड़ी आज पर रखोगे तो हो सकता है आपका मैदा जल जाए और आपके बर्फी का रंग चेंज हो जाए आप देख सकते हो हमारे जो मैदा है उसको अच्छे से घी छूड गया है बैटर भी थोड़ा पतला हो गया है अब हम इसे एक बाउन में थंडा करने के लिए ट्रांसफर करते हैं अब हम इसे साइड में रख देते हैं ताकि हमारा मिश्रन जो है थंडा हो जाए हमारा मिश्रन थंडा हो रहा है तब तक हम जीनी पिसेंगे तो यहाँ पे मैंने आदी कब जीनी ली है उसी के साथ मैंने यहाँ पे दो से तीन इलाईजी छिलके निकाले है हम इसी को भी साथ में पीस लेंगे हमें चीनी को एकदम बारिक पीसना है आप देख सकते हो चीनी एकदम बारिक पीसी है अब यहाँ पे जो मिश्रन है उसमें हम चीनी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और उसे अच्छे तरह से मिक्स कर देंगे मैंने यहाँ पे वीडियो थोड़ा फास्ट पॉवर्ड किया है अब हम इसी में जो बची हुई चीनी है वो भी मिलाएंगे और इसे अच्छे तरह से मिक्स कर देंगे तो ये मिश्रन अच्छे तरह से मिक्स हो गया है अब हम पर्फी बनाने के लिए लेते है तो पर्फी सेट करने के लिए यहाँ पर मैंने एक फॉल पेपर लिया है और उसे रेक्टेंगल शेप में बनाया है अब हमारा जो मिश्रन है हम इस फॉल पेपर में ट्रांसफर करेंगे मेरे पास स्क्वेर या रेक्टेंगल शेप का कोई बरतन नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पे यह जुगाड किया है आप तिरेक्टली एक थाली को ग्रिस करके यह मिश्रन सेट कर सकते हो अब हमें इस मिश्रन को हातों से दबा के अच्छे से सेट करना है यह मिश्रन अच्छे तरह से सेट हो गया है अब हम इसे गार्णिश करेंगे तो यहाँ पे मैंने तीन पिस्ता लिया है गार्णिश करने के लिए और उसके छोटे छोटे तुकडे किये है पिस्ता डालना ओप्शनल है अगर आपके पास हो तो आप पिस्ता या फिर बदाम डाल सकते हो अब हम इस बर्फी को सेट होनी फ्रीज में 20 मिनिट रख देते हैं 20 मिनिट हो गया है और हमारी बर्फी जो है अच्छी तरह से सेट भी हो गई है अब हम इसके पीसिस कट कर लेंगे आप आपके हिसाब से इसके छोटे या बड़े पिसिस कट कर सकते हो सारे पिसिस कट करके हो गया है मैं आपको यहाँ पे एक बर्फी निकाल के दिखाती हूँ यह जो बर्फी है बहुत ही परफेक्ट बनी हुई है और एकदम टेस्टी बनी हुई है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजिएगा और कमेंट करके बताएगा हमें आपको यह कैसी लगी हमारे चानल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद